इंसानी अज़ा का निज़ाम, ह्यूमन ऑर्गन सिस्टम।
अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम क्लास सेवन की साइंस के चैप्टर नंबर वन इंसानी ऑर्गन सिस्टम के दूसरे टॉपिक Digestivesystem की ख़राबियों disorders of Digestivesystem के बारे में पढ़ेंगे।
Welcome to Curie's classroom. Students, मेरा नाम मैरी क्यूरी है और मैं 1867 में वारसा पोलैंड में पैदा हुई। मेरे पेरेंट्स टीचर थे। मैं अपने बहन भाइयों में सबसे छोटी थी। 1893 में मैंने फिजिक्स में मास्टर्स किया।
जैसा कि हमने लास्ट टॉपिक में Digestivesystem और उसकी अहमियत के बारे में पढ़ा था। बच्चों, उम्मीद करती हूँ आप सबने Digestivesystem को चार्ट पेपर पर बनाया होगा और अपने घर वालों के साथ इसके बारे में बात की होगी। आज का टॉपिक शुरू करने से पहले हम Digestivesystem के कुछ मददगार ऑर्गन्स के बारे में पढ़ते हैं। आइए किताब से मुताला करते हैं।
Digestivesystem के मददगार, सपोर्टर्स ऑफ Digestivesystem। पेंक्रियाज, जिगर और पित्ता यानी गाल ब्लैडर हज़मी नाली का हिस्सा नहीं, अलबत्ता वो हमारे Digestivesystem के मददगार हैं। जिगर यानी लिवर, जिगर फैट्स या चिकनाइयों को हज़म करने के लिए बाइल पैदा करता है। ये खून में मौजूद ज़रर रसा मुरक्कबात को भी तोड़ता है। गॉल ब्लैडर, जिगर अपना बाइल गॉल ब्लैडर में स्टोर करता है जो इसे छोटी आंत में खारिज कर देता है। पेंक्रियाज, पेंक्रियाज बाकी मांदा कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स और फैट्स को हज़म करने के लिए रतूबत पैदा करता है।
तो ये थे वो ऑर्गन्स जिनके बगैर Digestivesystem नामुकम्मल है, और अगर इनमें से कोई एक भी ऑर्गन सही से काम ना करे तो हमारा जिस्म मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो सकता है।
Digestive system की खराबियाँ, disorders of Digestivesystem. मुज़िर सेहत खाना, पानी की कमी, परेशानी, फाइबर की कमी और मेडिसिन के असरात हमारे Digestive System में खराबी पैदा कर सकते हैं।
डायरिया, कब्ज़ यानी कॉन्स्टिपेशन, अल्सर, अफारा वगैरह Digestive System की चंद आम खराबियां हैं। यहाँ हम डायरिया और कब्ज़ पर तफसील से बहस करेंगे।
टॉपिक नंबर वन, डायरिया। इस बीमारी की अलामात ये हैं। तीन से ज़्यादा दफ़ा वॉशरूम का इस्तेमाल करना पड़ता है, नीम माया फुजले का इखराज होता है, पेट के निचले हिस्से में दर्द होता है। क्या आपने कभी लूज मोशंस के बारे में सुना है? जी हाँ, ये डायरिया का दूसरा नाम है। आपके ख्याल में फुजले का नीम माया होने की बुनियादी वजह क्या है? फूड यानी एक्स्ट्रा खुराक डाइजेस्टिव नाली में ज़्यादा देर नहीं रहती, जिसकी वजह से बड़ी आंत यानी लार्ज इंटेस्टाइन को इसमें से फालतू पानी जज्ब करने का मौका नहीं मिलता। आइए डायरिया को समझने के लिए एक वीडियो क्लिप देखते हैं।
डायरिया, नीम माया फुजले का इखराज डायरिया या पेचिश कहलाता है। इन्फेक्शन, आलूदा खुराक खाना, किसी दवाई का रद्द अमल या सिर्फ परेशानी या जोश इसके असबाब हो सकते हैं। पेट दर्द, ऐंठन, अफारा, मतली, पतले दस्त, बुखार और खूनी पाखाने डायरिया की चंद आम अलामात हैं। पानी की शदीद कमी, डिहाइड्रेशन की सूरत में डायरिया मोहलिक हो सकता है। चनाचे कसीर मिकदार में मशरूबात इस्तेमाल करें, वरना पानी की शदीद कमी वाक़ हो सकती है। डायरिया के इलाज के लिए डॉक्टर्स एंटीबायोटिक्स तजवीज़ करते हैं। हम ज़ैल में दी गई हदायत पर अमल करके डायरिया से बच सकते हैं। टॉयलेट इस्तेमाल करने के बाद हमेशा साबुन से अपने हाथ धोएं। तमाम फल और सब्जियां पकाने या खाने से पहले हमेशा धो लें। कच्चा गोश्त और अंडे ना खाएं।
जी तो बच्चों, आपने वीडियो देखी है, क्या आप बता सकते हैं कि डायरिया क्यों होता है? बैक्टीरिया या वायरस की वजह से इन्फेक्शन का होना, आलूदा खुराक खाना या फिर मेडिसिन के असरात। आइए इस बात को यकीनी बनाएं कि हम इस बीमारी में मुब्तला ना हों। अपने खाने को अच्छे से पकाएं, खाने से पहले हाथ लाजमी धोएं और फिल्टर का पानी इस्तेमाल करें। ज़रा सोचिए, लूज मोशंस के आने की सूरत में डॉक्टर्स हमें ज़्यादा पानी पीने का मशवरा क्यों देते हैं? ताकि जिस्म में पानी की कमी ना हो। दिलचस्प मालूमात, स्कंजबीन में चीनी और नमक होता है। चीनी और नमक दोनों जिस्म में पानी के इंजज़ाब में मदद देते हैं, इसीलिए डायरिया के दौरान स्कंजबीन का इस्तेमाल अच्छा है।
यहाँ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।